काउंट विल्च शेवट्य वे शेवट्चा बॉल ला अता ज्या ठेकानी मंगेज बहुस वही आंचा आगमान जलेला है कुरुपाया जन्ने इगड़ स्टेज वरी उन बसाइचे अपनला विलनती है कि आपां स्टेज वरी उन बसाइचे इगड़ा तो फ्रेंड्स गामलर वसेस जांटी फैन क्लब इन दोनों के टीब में चलता हूं यह मुकाबला दूपर का समय लगबग एक बच कर्च अबेस मिनट हो चुके है और आपको पहले मैं बताना देना चाहता हूं कि बैट्समां क्रीज पर आएंगे पहली बॉल से आपका स्टा होंगा और आपको 33 मिनिट के अंदर एक इनिंग खतम करनी है अगर उससे ज्यादा पाच एक मिनिट होते है तो एक इन आपको पाच रण के पैनल ने लग सकती है मैंने पहले काता और अभी बार-बार कह रहा हूं में उसके बाद ओके स्टाइम स्टार्ट हो चुका है तेर भी लिगेंड वरी एच्छे ते पाइड एक इंट के साथ तो और थैक्यू सो मज जीजे हमारे दर्श को का अफी रोंच अका मन रोचन करते हुए फिर जेक वार वस्यम की गेंद और इस मर्था महां में लेकिन क्यारी नहीं कर पाए फिल्टर तक हो गेंद दोड करेकरन पूरा गया नासर मामू काफी बढ़िया बल्ले बाज रोसिम्मी काफी बढ़िया केद माज वर बल्ले बाज है और शारुक कल के मैच की हीरो आज भी चलना होंगा अगर मैच जीतना है तो फिर से एक बार फोल्ट वास गेंद हाथों में रणो काफी रस्ता है लेकिन पड़िया फिल्डिंग वापर रोहित थे बिल्णर शायद उतने आच्ची विकेट कीपिंग बाळूग आच्ची बल्ले बाजी करने होंगी नासर मामू और शारुक को फिर से बढ़िया गेंद यापर जड़ में दाल हुई इस गेंद पर कोई रणने अच्ची फिल्डिंग पॉण की शिद्र में और इसके पहले जो मुकाबला हुआ था काभी रोमांचक मुकाबला हुआ था एकिनान पहले तो ऐसा लाग रहा था कि वेर स्ट्राइकर काभी आ हुएंगी लेकिन उसके बाद सल्वान इनांदार काभी बड़े बल्ले बाजी की और आपने टीम को मैच जिताई और इस बीच इस मुकाबला चलता हुआ आए फ्रेंड्स ग्यांबलर और चांटी फैन क्लब की बीच में पहली और प्रकती पर है केंद बाज है वसीम बल्ले बाज है नासर मामू जो दोनों ही ओपन के खिलाड़ी है तुलिशी दिशया इनके नाम पर कैसर वाइट बॉल और यूनिक स्पोर्ट के आउनर जफर मामू इनका आगमन होगा है तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ स्टेज पर आईए आपका हर्दिक स्वागत आयो जोग और हमारे तरब से इसे बीच फिर से अच्छी गेंद बाजी दोड करेकरन पूरा क्या ले गें इसे बक्त और वाम पर कैसर और के समापती दोड करेकरन और इसी एक और के साथ एक और के समापती पर स्कोर है नौरान अभी देखना है दूसरी और कोन लेकर आता है और यूनिक स्पोर्ट के आउनर जफर मामूं इनका पर हर्दी कावे नंदर इस ग्राउंड के ओपर और हमारे आवजक इनकी वर से भी उनका हर्दी कावे नंदर और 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 पहली के दोर चेरन असर महूं पहली कि अध्याइब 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 और यह पर अध्याइब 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 और आने वाले समय में आपको पता लग जाएंगा फिर से एक बार अच्छी घेंद वहाँ पर अच्छी घेंद बाजी करते हैं पिर से आपर अच्छी घेंद करते अध्याइब अध्याइब बढ़िया विकेट कीपिंग वाबर बालू सोलंकर द्वारा चे टीम बनाए होने जॉन्टी फैन क्लब काभी बढ़िया फिल्डिंग सजाई है फिरसे एक बार और तुड़ी सी दिशाइन गेंद ये केन न चार न अम बार काई शारा और यू यू बीला कि एक अट्वार और एक शुड़ें प्रिल से च चिरेंग फिल्डें famous है खिल्ड़ी ने बाइट करने फिल्डेंगे शोजह कंतने हैं पड़ीया हारा किश और खर्रेट एक हम करने ऑने के उसे दोद और हो पॉनला करना आहराB dent किसमाप्ति दोर किसमाप्ति पर स्कोर है 21 रन और पावर प्ले खतम होता हुआ पाच खिलाड़ी आप थर्डिया सरके के बाहर रख सकते हैं इसी बीच दुपार का ये मौस्वम काफी जादा दर्शक इस मैंच को मुकाबले को देखने आए है और मैं आपको फिर से बताना द देना चाहता हूँ कि ये हिंदूर देश सम्राठ चाशक 2020 आउज़क आमचे केलाजब विवाले शिव सेवना विबाग प्रमोग और ये मैच चलता हुआ जान्टी फ्रैन क्लब और फ्रेंड्स ग्यांबलर के बीच में दोर के समाप्ति पर स्कूल स्कोर 21 रन थोड़ा सा पावर खत्म खत्म होता है फिरसे गेंद बांटे गावर रसंबालें को मेरे ख्याल से वसीम का मझा दू ए दो हे द हो अगरनाता ही कितना अने वाले समां में कि नसरही द्यादा चांस देते नहीं हdraw शुरू-शुरू में पिर से एक बार सामना करेंगे नासर ममों गेंद बाद है वसीम ओ पिल से आपन बढ़िया गेंद मेरे क्याल से पैड से टक रही जी हाँ हम पर कभी इशारा दोड़तर एकरन चुरा लिया दोनों बल्ले वाजों ने अच्छी रनिंग वापर और काफी पढ़िया गेंद बाज है वसीम और उतने आच्छे बल्ले बाज है लिफ्ट हैंड फिर से एक बार सामना करेंगे फिर से यापर से बल्ले पर आई नहीं वहाँ पर खेलाड़ी तैना था मेडाउफ की शेतर में दोड़कर एकरन चुरा लिया दोनों बल्ले वाजों ने और फिर से मैं आपको बताना देना चाहता हूँ कि 33 मिनट के अंदर एक किनिंग खतम होने चाहिए आभी भी एक बच कर 34 मिनट हो चुके फिर से एक बार अबामे केंदे लेकिन नो मैंस लैंड में गिरी खुश किसमा तरे नासरमा में जानते हैं काफी उनके कंदों पर जिम्यदारी टीम की अगर आट ओर आखरीत खेलते है तो लेकिन अना काफी बड़ा सकोर कड़ कर पाते हैं अपने टीम के लिए और कुथ के लिए भी और अच्छी गेंद बाजी इस वोर में वसीम पहलेर में थोड़ी से माइंगे साबित होते हुए इस मरतबा अच्छी गेंद बाजी सई लाइन दोर से लेंद के साथ गेंद बाजी करते हुए और फिर से जड में दाले वे बैट का नुरूनी के नारा वहाँ पर बढ़िया फिल्डिंग स्लिप एरिया के दिशा में खिलाड़ी आपर तैना थे अच्छी फिल्डिंग वहाँ पर ओर रोड़ी के बैट चेंज कर सकते आप बैट फिर से एक बार फिर से एक बार पैट से टक रही कोई रन लेना चेते मना किया शारुक ने इसी बेच डॉट डिलिवर या पर आच्छी गेंद बाजी इस ओर में वसीम दौरा हाथ खोलने का मोका ने दिया इस परतबा नासर मामू को लेकिन नासर मामू भी जानते हैं अगर यह और खेल पात अरे चेर ना मैक्सिमाम चेर अरा तीन और की समाप्ति बार स्कोर है एक उनतीस रन हमारे स्कोरर है रवी उड़ान काफी आच्छी स्कोरिंग करते हैं और हमारे इस मैच के आंपायर है रमेश सालों के और सोनु जादो काफी बड़ी आंपायरिंग कि अब विदा का इसा पूरे श्रंकला में और फिर से एक बार गेदम आज में परियोड़तन होना चाहिए मेरे ख्याल से जी हाँ तिर से यापर जण में दाले विगेंद यापर कापी अच्छी गेंद और ये इस मर्दबा विगेट है कि अपके पास एक रिवी अप रिवी का भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप रिवीव यह तो एक फ्लिटींग और एक बैटिंग पास एक एक रिवीव है आप कभी इसका इस्तमाल कर सकते हैं और आप पर बोनुस विकेट कहुंगा मैं इसको शारो का मेरे ख्याल से क्रिच के बाहर निकला गए थे वहाँ पे बढ़िया विकेट के पिंग बालू सोलंकर द्वारा और हमारे हमपायर मैंने पहले का तक अभी उनकी न काफी बढ़िया श्वाड वापर मेरे क्याल से दीपक माम आए बनले बाद चार रन और दर्शकों के लिए बतना देना चाहता हूं कि आजू बाजू में काफी बढ़िया आयुजन किया है खाने के लिए अपने को जिसमें नारल पानी है शंगदाना है भेल है और हमारे श पिर से एक बार हलके दो से केला गले के शेदर में दोड का रेकरन पुरा क्या ओपन के खिलाडी मेरे काल से नासर मामो और दीपक मामा पिर से आपार जडमें दाला वी गेंद वापर रमेश्वर की लेकिन अब अब ये तक संबल कर बल्ले बाजी कर रहे हैं जानते है अगर आखिर तक खेलना होगा दोनों में से एक को बड़ा अगर बड़ा टार्गेट खळा करना है तो फिर से बार रमेश्वर की गेंद सामना करेंगे दीपक मामा इसी बीच बढ़िया गेंद वापर जड़ में दाले भी फिर से एक बार डॉट डिलिवरी है और ये पल्लू स्कूप खेल दिया उसको गेंजादी समयरे के तरफ चार राण बढ़िया अश्वाधिये और किसमाप्ति पर चार और किसमाप्ति पर चार किसमाप्ति पर स्कूल स्कूर है एक और 40 रांड और मैं आपको बताना देना चाहता हूं कि टाइम अभी एक बचकर 40 मिनट हो चुके है आपका स्टाइम स्टार्ट हो आता है एक बचकर 27 मिनट को आप अपकी घड़ी चेक कर सकते हैं उसके बाद मैं किसी का भी कहिना नहीं मानूंगा जो पैनल्डी है ओ पैनल्ड मिलेंगी और फिर से एक बार गेंद बाजी में परिवरता ना मेरे कहाल से गेंद बाजी का बार समालेंगे कापी बढ़िया गेंदी जड़ में नाली उतना है अच्छा श्वाड वापार नासर मामो का लोंगाप की शितर में केला हुआ दोड का रेकरन पुरा गिया अकाश अगेंद बाज तिरसे आपर बढ़िया गेंद जड़ में दाला भी बोका नहीं दिया बनले बाजो का हाथ खोलने का वेज़का चंटी फैन क्लिप गेंद बाजो ने कास कर वसीम काभी बढ़िया गेंद बाजी की वसीम ने उनका साथ देते वे गेंद बाज आकाश तिरसे आपर बढ़िया गेंद, बार बार आपर गेंद को डॉट करा रहे है, और दीपक मामा और नासर मामू, एक आनवी, दोनों ही आनवी बनले बाजे, आभी बढ़िया बनले बाजी कीरती करते हैं, दोनों ही, टिपल सीकी ओर से केलते हैं, फिरसे एक बार, और इसी से ते गेंद बनले पे आई नहीं है अप्याची फिल्डिंग एकी रन से सम्तो शोना पड़ेंगा आच्छा थ्रो आच्छी विकेट कीपिंग फिर से एक बार गेंद बाच के आतों में गेंद है और आले लिया सर्वा मानने वरां जानी खिलाडूंचे अविजय कानी अमचा अधिक स्वागाथ फिर से एक बार आकाश एकेंद बात सामना करेंगे नासेर मामू फिर से आपर जान में दाले गेंद जाती भी सिमर के तरफ यकिन आना आउल्फिट का भी तेज चारण अधिक्सक्लूसिव एंड़ी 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 क्यां में जाए तक ओड़ी और जाए कापी बढ़िया गेंद यसमर्तबां अंपार केश्राव और की समपती कि पाच्वर के समापती पर स्कुल को रहा है पंचाली जराना जो की एक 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 रिक सांत वार फ्रेंड गेंड ग्लार हुआ झाल झाल और फिर से रामेश्वर गेन बाज दिपक मामा का एक शॉट वापे आची फिल्डिंग रोई ते फिल्डर दोड करेकरन पूरा गया जपतक और मैं आपको बार बार बाता ना देना चतला हुआ कि टाया टाइम की का भी पाबन दिये भाईया अगर आप टाइम से चूकेंगे तो आपको पाइट रोने की पाः पैनली लग सकती है फिर से एक बार नासर मामू स्ट्राइक पर रहे हैं और ये स्लोलर गेंज सही पड़ा उसको छेरन और काभी बड़ी आश्वाड और नासर मामू का जो क्याच छोड़ा था उसका ये कामेयाज भुगतना पड़ रहा है जौन्टी फैन क्लब को जानते उस क्याच का मोहत हुआ अगर आप आच्चे खिलाडी का कैस्ट ने पकड़ेंगे तो आप मैच ने जी सकते इस मर्दबा फिर से गेंद बाज है रामेशोर सामना करेंगे नासर मामू और ये तो काभी बड़िया शॉट तारा वंडल पार छेरन और या पर अपने पूरे ले में आते हुए नासर मामू लगातार दो गेंदों में दो पड़े बड़े प्राहर चेरन फिर से बार और इस मर्दबा आच्छी गेंद और आच्छा स्ट्राइक कवर के शेत्र में वापे वसीमा खिलाडी तैना ते लेकिन उनके आतों से गेंद जुटी गेंद जादी बॉंडर लेकिन चारन और हमारे हमपार का इसारा चारन तो ये दो और काफी महिंगा साबित होता हुए आपर रामिश्वर का हो रही है फिर से एक बार पिर से आवा में गेंद लेकिन आपर क्याज पकड़ा है रोहित ने क्या बढ़िया क्या रोहित का ये और नाशर मामू को जाना होँगा पविल आपस आपना और बढ़िया विकेट चटका है रामिश्वर ने भी कि और या पर ताभी परिया इसता है अपनी फालो जुरू में यह दादों में आई वरना यह तो और आपर कैसा रहा और कि समाप्ती स्कोर है त्रे सट रहन है जो कि आभी आभी बड़ा विकेट है आपर कावाए आए फ्रेंड्स ग्यामलर ने नाशर मामू को रूप में जो कि बढ़िया बनने बाचगी नाशर मामू ने कि 43 रन बनाकर आउट वे नाशर मामू और आच्छी क्याच पकड़ी वापर रोईत ते खिलाडी अगर वो पहली क्याच पकड़ दे तो वो जो 17 या 20 रनों का फासला दो कम होता था लेकिन देर आए दुरुस्त आए जाश तो पकड़ा है फिर से एक बार गेंद बादे आकाश मेरे ख्याल से जिया पिर से आपर एक रनों आपर चुरा ले आए और दीपक मामा है बले बाद आपर बड़ा विकेड आपर दीपक मामा का लो फुल्टाज गेंदी है और कुप्तुरा श्वाड दीदा स्ट्राइट स्किन्स के ओपर चेरन आप और कुप्तुरा श्वाड ये वहां पर कोई खेलाडी तैनात भी नहीं रह सकता है आप कापी बड़ी आश्वाड ये गनेश का सिधा छेरन के लिए गनेश भी काभी बीगेडर बल्ले बाज है अच्छी बल्ले बाज ही करना जानते हैं लिए ये थे बार आकाशे गेंद बाज है पिरी से वह पस वहीं खिराडे के पास गेंद ररत कह जाओ लिए फिट्च वाज बी पर सचली तो यह पिकित वाज लिए राट कुटली आपनादार रिगी अला शीज नित अब बल्ले बाजे करने के लिए आए शज्जो और श् कि लेफ्ट एंड बन ले बाद है कि हम पार डिसेजन रहेंगा वसिंब भाइए कि फिर से एक बारा आकाश आपर दो गेट जटके इस ओर में आकाश ने कि फिर से बड़ी आश्वाट आपर आपके लाड़ी तैना थे दोड़ कर एक रहना चुरा लिया दोने बल्ले बाजने और आची गेंद बाजी कहुंगा आकाश की में दो बड़े-बड़े विकेट जटका आपर आपर दीपक माम और कनेश का जो कि आचे बल्ले बाजी कर र और यह अपर संध्यों कावी बड़ी आश्वाट आपके और यह जेरन साथ वर किसमाप्ति पर स्कोर है सत्यातर रन फ्रेंड्स ग्यामलर अच्छे बल्ले बाजी अभी भी एक ओर आना शेश है तेकना है आने वाले छेएंदों में किटरन बढ़र बाते हैं दो पल्ले बाजी है सद्दाम और सज्जों कि सज्जों ने आते ही आपने चेरण के साथ खाता खोला बड़ी अश्वाट और आभी भी टाइम मैंने जो पताया था एक बच के 27 मिनट आपका स्टाइम स्टार् उस्मान गेंद बाजे और ये फिर से बड़िया फ्लीके और ये हमारे पेंडोल के तरफ बाते ही गेंचेरण काफी बड़िया श्वाट था ये पहली गेंद पर सद्दाम का ये बड़िया श्वाट छे रहा ना और फिर से आपर केल दिया है गेंद सिधा कॉमेंट्री बॉक्स में बड़िया फिल्डिंग वापर और सद्दाम यापर काफी बड़िया बल्ले बाजे करते हुए तो केंदो में दसरन खर्च के रहे उस्मान ने और अच्छी बल्ले बाजे कहूंगा सद्दाम की यह काफी मोहत्तों पूर्न रहन है अने वाले समय में और इस फिर से हावा में गेंदे यह के रंजे संदुशना पड़ेंगा लो मैट्स में जागिरी यह गेंदे दूसरा रन लेना जाते हैं लेकिन सज्जों ने मना गिया लगता है सज्जों यह आने वाले समय में कभी बड़े बड़े प्रवार करने वाले हैं प्रटी यह अ कि अ और पिर से हाव में आ गेंडे और रोई यह अ रोई टेलाड़ी रुए रोटी मेने पहले गाँ आठापी बड़े आ खिलाड़ी ए रोटी प्रविटर भली आठाट पै पीपलिया बने बासे लिए भटने बहुए रोटी त आठालमा पासे रवाले यह अभी क्याप्टर नहीं बल्ले पाजी किर लिए यूनिस भाई अगरो दो रन लेते तो यह किना नहीं है जो डॉट डिलिवरी है और यह करा ना और यह विकेड भी नहीं किरता लेकिन अ फिर से बारा सद्धामें श्ट्राइक पर और यह बड़ा शॉर्ट केल लए पेड से टक राई रन लेना चाथे लेकिन मना किया सद्धाम ने इसें नहीं कि यह लगता है आखरी गहें देख ना इस आखरी गहें देख न इस आखरी गहें में मेरे कितने रन बड़ पादे शद्धाम और खेल दे उसको चार रहन इसके साथ और के समाप्ति स्वार्गाची सुन्दरी और आदोर के समाप्ति पर फ्रेंड्स ग्यामलर ने बैन नोरन बनाया है जीतने के लिए चांटी फैन क्लब को प्रेंड नोरन की जोर्रत है जो कि अच्छी बल्ले बाजी की नासिर मामू ने स्रेजले स्रणों का एकदान दिया अलाकि अक्री ओर में भी अच्छी बल्ले बाजी की सद्दाम ने और कुछ बल्ले बाजों ने भी काफी बड़ा एकदान दिया नतीजा आट ओर के बाद कुल रन संक्या है बैन नो जीतने के लिए त्रेन नो रन की ज़रुरत है और मैंने पहले कहा था टाइम की का भी पाबन दी है 33 मिनिट के अंदर आपने को एक इनिंग खदम करना है और जांटी फैन क्लब की जितनी तारिफ की जा उतनी काम उन्होंने आपना किमती समय बचा लेया और 27 मिनिट के अंदर आपने इनिंग खदम की उनका शुक्रिया ऐसा ही कमीटी को सयोग कीजिए और बनने बाज जांटी फैन क्लब के सलामी बनने बाज बैटिंग के लिए जल्दी से जलने जाईए और फिर से मैं आपको जो दर्शे का अभी अभी उनको बताना देना चाहता हूँ की हिंदूर दे सम्राट चाशा का दोना दर्वीस अवेज़ा का मान्य स्री केलाजबो विवाले सिवसे ना विभाक प्रवो का रोण के साथी अमारे मित्र उरुने काभी बढ़िया हर सालों काभी बढ़िया अवेजन करते है अगर बात कर इस ग्राउंड की तो काभी बढ़िया ग्राउंड ही है पोस्टार का ये खूपसूरत ग्राउंड आउट्फिट का भी तेज है और बैट्समन प्लीज बल्ले बाज़े के लिए एक लेप ठाण और एक राइट हैंडर का अच्छी सोजवाब पर और चांटी फैन क्लब के पास भी काफी उम्ता बैटिक लाए जिसमें रोहित है बाडू सोलं करें काफी बड़े बड़े नाम है और इस जोड़ी पे काफी दार्वादार रहेंगी इस टीम की जोकि ये खतरनाक जोड़ी है वसीम और उस्मान की इसे बीच ये मैज चलता हुआ जान्टी फैन क्लब और फैंड्स गैंबलर की बीच में आपका अस्थाइम स्टार्ड होता है आपका अस्थाइम होता है ठीक दो बजे सदाम सामना करेंगे वसीम और पहले गेंद खराप गेंद फुल्ट वाद गेंद चार रहना और इसे मैज का अनन लेते हैं हमारे लखनबाव सलामपुरे और इशाद भई कापी फिर से एक बार सदाम की गेंद सामना करेंगे वसीम और ये तो गेंद तो बाहर गेंद लेकिन बल्ला भी तूट गया है और ये तो और कि और आवी आभी जो वसीम भाई ने चक्का मारा बल्ला तो तूट गया लेकिन गेन तो जहां मारने ती हो मारदी वसीम भाई नेशेर उने के लिए और रमेश उर इनकी वर से 200 रुबे का प्राइज आया है चक्के के लिए आजबे गरूप बल्ला तूट गया है लेकिन ताइम में स्टार्ट हो चुका है मैंने पहले कहा था कि अधर से एक बार मैच के और वसी मकाभी बढ़िया बने बाज है थोड़ी सी खराब गेंद बाजी में कहुंगा सद्दाम की अच्छी गेंद बाजी करने पढ़ेंगी रन रन बोर्ड स्कोर बोर्ड पे रन तो बना ल कर दो कि अधर यहिए इसी भीत दोर दर अपंडर लेकिन आ अंब पार आप देकना है अब बे डिशिजन पेंडिंग में रहेगा आपके पास रिवी वी अप लेकिन अंपकर के अग किए और डिसिजन पेंडिंग थर्ड़ हमपार के पास भी हमपार ने हमारे इशारा किया देखना है हमपार का यह रिवीव है देखना है बैट टाया पर बैट कांदुरू ने किना रहा लहीं है मैं जो टाइम है यह दो मिनिट अ कि नोट आउट कि काफी जोरदार आपिल होई थी लेकिन अपर कैसरा नोट आउट और जो रिवी बिले आथा आमपायर ने वहां तो कोई संकेत दिखाए ने दिये बड़े आमपायरिंग करते वे अमर दोन आमपायर इसे बीचे बड़े अगें धी ओ सद्दाम की पिर से एक बार जडमें दाला वीकेन बैटका नुरुनिक किनारा बड़िया फिल्डिंग वापर स्लिप के दिशा में नासर मामु खिलाडी थे अच्छे फिल्डिंग को आपर हाला कि रन का भी बड़िया बनाया है लेकिन फिल्डिंग और गेंद बाजिवे में योगतान देना होंगा अगर इस मुकापले को जीतना है फ्रेंड्स ग्यामलर करतो और इस मरताम आच्छी बल कराब यापर कैप्टन दे युनिस भैं लेकिन बड़िया ब्याकब आपर विपीशन साटेगा और एक एरंस संतुषोन पड़ेंगा आपर और श्राइक पर है उस्मान उस्मान में काभी बड़िया खिलाडी है अभी आची बल्ले बाद है फिर से बड़िया श्राट और उत्याची फिल्डिंग वापर गनेश द्वारा इसी बीच अमपर कैसारा और किसमाप्ती एक और किसमाप्ती पर स्कोर है बारा रन जिसमें पहली दो केंदों में दसर ना गए ते लिकिन उसके बाद चार कंदों में दो ही रन दे आपर सद्दाम ने लगबक कमब्याक गेंद बाजी एक और बारा रान मिना को इन विकट का नुक्सान पर खेलते वे जोन्टी फैन क्लाप और यह तकडी जोडी है सलामे बल्ले बाजी के उसमान और वसीम की जोडी को आउट करना होंगा अगर फ्रेंड्स ग्यामलर को इस मुका तो रुड़र रहे का अगर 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 ग्याइब अगर इस एक पहरा अपना करेंगे उस्मान बड़ा शोड खेलना चाहते थे गेंद यापर बल्ले से बरोबर ने आहीं मिलळन नहीं होई वापे दोड़े सी कराब मिस्पिल्डिंग नतीजा है यापर जहां जा एक रन होना चाहता होना चाहिए ता वह आपर मिस्पीडिंग के चलते दूसरा भी रन चुरा लिया बड़ी आए विक्टो की वी दोड़ वापर दोनों बल्ले बाजो की और ये जोड़ी काफी खतरनाक जोड़ी है इस जोड़ी को तोड़ना होंगा अगर इस पुकापल और याप पर और फिर से डिसेजन पेंडिंग बड़िया थ्रोव बड़िया आओ पज़र गेंद को जैसी गेंद हातों में आई दिपक मामा ने स्टम भी करें फिर से एक बार आ डिसेजन पेंडिंग रहेंगा थर्ड आमबार के पास देखना है उनका डिसेजन आना बाकी है और फिर से जोड़ी टाइम की पावंदी और यह आउट है जिया और यह आपर हाना में हाना में थोड़ा सा दोनों के लाड़ी के बीच में ताल मेलंगी थोड़ी से कमी के उनके से उस्पान को जाना होंगा और अच्छी आपर फिल्डिंग और अच्छा ध्रोव आपर और आभी बनले बाजे करने के लिए बालू सोलंकर और स्ट्राइक पर है वसीम और दिपक मामा काफी सीनियर के लाड़ी है काफी ज्यादा अनुव उनको मैच का काफी बढ़िया फिडिंग की सजावट करते हुए फिर से गेंद बाजे का भार समलते हुए और याबर फिर से जड़ में ताली हुए गेंद डिपक मामा काफी बढ़िया गेंद बाजे करते हैं काफी अपने गेंदों में वेरियेशन लाते है फिर से एक बार सामना करेंगे वसीम और याव फिर से बार आत्वार सद्धाम की और आम पर केशारा ओवर की समाप्ति है दोर्गे समाप्ति पर स्कोर हुए सत्रा रान एक योगे नुक्सान पर जांटी फ्लैन क्लब अबे भी वसिम खेल रहे और उनका साथ दे रहे बालू सोलंकार और पावर प्ले कतम होता हुआ थड़ी आड के बार पाच किलाडी तेनात कर सकते है और फिर से एक बार फिरडंग में फोड़ सा परिवर्दन होता हुआ मेरे कैल से नासेर मामु केंद बाजिकाओ बार समबालेंगे अबे जट्तो मैंने देखा नहीं नासेर मामु को जेंद बाजिक सब्सार्ण में इस टॉर्णामेंट में गेंद बाते का भार संभालेंगे और ये नो बाल और ये एकी नाना चार राना और ये खराब गेंद ये पहली गेंद आसर मामू की और फ्रीट रहेगा अगली गेंद फ्रीट रहेगी थोड़ी सी आप से चिटकी ये मेरे खायल से के नासर मामू के और फ्रीट रहेगा ये गेंद और फिर से और ये वन बाउंस ये जाल रहाए तुझी पाची सोड़ी संभ लेगा वापे खिलाडी तैना आते लेकिन मेरे खायल से बॉंडरिलान के काफी आगे आगे चुके थे उनसे सर फिर से एक बार गेंद पकड़ना चाहिए दियो मेरे क्याल से जोर लगा ना होंगा गेंद पास को फिल्डिंग वाच्ची फिल्डिंग करने होंगी अगर इस मुकाबले को जीतना है फ्रेंस गैंबलर को फिर से एक बार बालू सोलंका स्ट्राइक पर और फिर से एक बार ये जोड़ी पास करता हूं कि आप थोड़ी बॉंट्रिंग की थोड़ा सा बार ये जो हमने जो भगवी पटी लगाई उसके उपेर ना बेटे और थोड़ा सा बार बेटी ए फिर से आपर भूल्ट वास के नहां में कहें दे और फिर से छे रहना पर फिर से इस बार अच्छी गेंदा और जो बालू सोलंका ने दो लगातार गेंदों में दो छके लगाए थे उनको रामेश्वर अधुले इनकी और से 200 रुपे का प्राइज आ चुका है थोड़ा सा फिल्डिंग में फिर से आपर बद्लाव करते हुए दिपक मामा और ये ब्लाखोल में दाले विकेंद विकेट के पर यापर मिस कर गए और ये बाइज के रूप में आता हो जिया चार्ण बैट कांद्रों ने किना रहा लेता शायत जिया अंपार का शारा चार्ण तो बल्ले से चार्ण मिलते हुए तो इसे खराब युकेट कीपिंग वापर सजोद्वारा और ये तो फुल्टास गेंती छेरा आज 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 दिए अजिए और फिर से एक बार इसी वीच्छ वर के समापती तीन और किस पर सकते रंसंके जाप पोचे एक उन पन्ना स्रण इस चक्के के लिए फिर से एक बार रामेश वरादुलेंग दूद्वारा और ये तो आज प्राइज तो काफी आपर इनम की बोचार होती वी रामेश वराविन की और से और वसी मा जो की काफी बढ़िया बन्ले बाजे और यापा थोड़ा सा महिंगा और कहूंगा मैं नासर मामु का पिर से दीपक मामा बॉलिंग का बार सम्वालेंगे विकेट कीपर थोड़े उपर आते वे साम्ना करेंगे बालू सोलंकार काफी अनुबाव है लेकिन थोड़ा सा फिल्डरन उनका साथ नहीं दिया और ये फिर से फुल्टो आज गेंदा रो छेरा ना और या पर फिर से एक बार है रिवस कैसी दिशेत्र में केला उसको छेरन के लिए ये तो काफी बढ़िया होड़न शॉट था छेरन और इस मर्दाबा काफी आप वोली गिनते चुके वापार है और फिर से रामेश और भाविन की और से सो रुपे का प्राइज आता हुआ है बालू सोलंकर को और इसी बीच फिर से एक बार बढ़िया थेज गेंटी ये विकट की पर चुके और ये चार रान लेकवाइश दुरूप में और इसके बात का जो मुकाबला होने वाला है नाजिया सिमेंडों से सर्पन सिसी क्याप्टन टॉस के लिए और अपनी प्ले इंग्लिस लागे दीजिए और इसी बीच ये मुकाबला चलता हुआ थोड़ी सी करा विकट कीपिंग वापर चार रन बाइस की पिलते वे चौका फिर से स्लोनर गेंद आच्छा खिला उसको वापने खिलाडी तैना ताच्छी पिल्डिंग आच्छा थ्रो एक रन संतों शना पड़ेंगा और प्राइजों की आपर काफी पोचार करते हुए रामेश्य वर्भव अपने खिलाडी गोवर जानते हैं होसला उनका काफी अपजाई कर रहे होसला बढ़ा रहे हुँनका काफी प्राइजों की पोचार अब यह जाना शहीं से जिया और किसमाप्ती तो चार और किसमाप्ती पर रंसंग के जाकर पहुंचिए सत्तर अनों पर एक उकड़ेक नुकसान पर जान्टी फैन क्लाब और इसके बाद का जो होने वाला मुकाबला है नाजा सिमेंड वारा सरपन सिसी वालोज मैं दोनों ही कप्तान वारा अपनी प्लेंग लिस्ट लागे दीजे टॉस के लिए भी आईए इसके बाद का जो होने वाला मुकाबला है नाजा सिमेंट और रहा सरपन सिसी वाड़ों जा दोनों टीमों के कैप्तन से गुदारिश करता हूं कि टॉस के लिए कॉमेंटर बाक्स के दाहीने तरफ आई ये वहाँ पे हमारे आवे जगाओ उनकी हातों से टॉस हो जाएगा फिर से एक बार बड़िया गेंद वहाँ पर सद्दाम की स्लोनर गेंद दिये चुके बालु सोलंकार आपी बड़े बल्ले बाजी कर रहे है यव। भी से बड़िया गेंद तेज गेंद दिये यह के नाना के अच्छी सैट चुरा ले यादो बनले बाज होने वह से मस्ट्राइक पर सामन करेंगे शत्दाम का अभी तक बड़िया गेंद भाजी की जब पुरे अभी तक जित्ते भी मैचेस वे आभिया गेंद बाज सद्दाम इस मर्दबा थोड़ा सा शेत्र रशन खराब होने के वुझे से एक बार अरे वसी में मारना जाते वहाँ पे अच्छी फिल्डिंग वह उस शेत्र में खेलाडी तैना थे दोड़कर एकरन पूरा किया वापार लगता आइस मुखाबलेगर पूरी की तरह पूरी आइसी खेलेंगे तो लेकिन ना इस मुकाबले को जीट जाएंगे विकेट चटका नहींगे अगर इस मुकाबले को जीतना है तो फ्रेंड्स गांबलर को फिर से बड़ा शॉट गेनला जाएगा और इस मैं आज के तरह रूख करें तो जांटी फ्रेंड क्लब के पक्ष में जाता हुए मुकाबला फिर से एक बार पुल्टो आज गेंद और नतीजा छे छे राना आ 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 कि आ आ आ आ आ आओ आ आ कर्णाओ और आए युनिक सपोट्स के आउने रागव अपर भेस इस दो ज़ारिस करता हुए की नाज शेंडर वालू ज़ शर्पंच सिसी वालू ज़ इन इनका ट्वाश करवार लिजे प्लीज ऑ यूनिक स्पोर्ट्स के आउनर जफर माभू हम पार कैसार इविच ओर के समात्ती पाच ओर के समात्ती पर स्कूल है कुनाइं शीरा न और अगर वसींबा एक वर चक्का मारते तो रमेशर भॉविन की और से तोसों रुपे का प्राइज आ सब्सक्राइब और यूनिक स्पोर्ट्स के आउनर रहा है इनके हातों से टॉस और जा रहा है पिर से रिवाज सीपर के लने जाते दे बीट वे लेकिन और कि और याप रहा है कि सर्पंस इसी वालूज ने टॉज जिता इसके बाद का जो बड़ा मुकबल होने जा रहा है ना जा सिमिंड और सर्पंस इसी वालूज की बीच में लग इस मैच में पूरी की तरह पूरी हवी होती आप रहा इसे बीच थोड़ी सी दिशा इना गेंद बाजी आमपर कैसा रहे किनन वाइट बॉल तो जल्दी सीजल अपना निर ने बताई है और इसी बीच पूरी की तरह इस मुकाबले को मेरे खैल से जांटी फैन क्लब ने जीत लिया है फिरसा एक बार और गेंद तो मारना जादे दे लेकिन गेंद से बैट का अंधुरनी की ना रहा लिया गेंद ने फिरकाल से बॉटम के लेके गेंदो और दोड़ कारेकरन पूरा किया और ये छेरा न वारा और इस चक्के के लिए फिरसे एक बार दो सो रुपे का प्राइज यापर रमेज भावू रमेज रोविन के और से अब भी जीतने के लिए पांच रणों की जरू होता है देखना है फिनिश कहा करते हैं चक्का मार करें याँ बढ़िया बल्ले बाजी कर रहे है आपर बालू सोलंकर इसी पेच्छा थोड़ी सी पैट सब्सक्राइब डॉट की दिल दिलेवरी है और यापर आगया के मारना जाए दे बल्ले पेगेंद आई नहीं वापे आच्छी विकेट कीपेंग दिपक मामा दोरा गेंद कुचा का फिल्ड केया और आपर राण काफी बढ़िया बनाए तेले के नहीं उसे रन पा पर अंकुष नहीं लगाब लगा पाए गेंद बाज नतीजा जीतने के लिए चारण की जरुर्ण थे और ये शारुक ने फिर से एक बार क्या छोड़ दिया कि लगता है कि इस मुकाबले को जोंटी फैन क्लब ने तिन तन की जरुरत है लगबक जीत लिया है लेकिन अ मैचे कुछ का नहीं सकता है कि फिर से सामना करेंगे और रिवर्शीप च्वाड़ केल दिया उसको सिमारे के बाहार चार रहोंगा इसके साथ पुकाबले को जीत लिया है जांटी फैन क्लब ने आपना डिसीजन बताई है और और जो प्राइजों की प्रोशार की ती रामेशर भावने उनसे में गुजारिश करता हूँ